बहुत सारे स्टूडेंट जो जेईई नीट के लिए प्रिपेयर करते हैं, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर करते हैं, उनकी थॉट प्रोसेस सबकी अलग अलग होती है। जब टीचर्स उन्हें अलग अलग तरह की इंपॉर्टेंट बातें बताते हैं तो वो अपने अपने तरीके से ग्रास्प करते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं आपको इस वीडियो में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट शेयर करने वाला हूँ, जिस पॉइंट को बहुत अच्छे से समझिएगा क्योंकि आने वाले टाइम में this going to be a very important factor in your success to crack competitive examination. जैसा आपने इस वीडियो का टाइटल देखा होगा, I am going to share about a student जिसने मुझसे बहुत डायरेक्ट, ऑनेस्टली और पोलाइटली बोला कि सर आपने एक सिचुएशन में ये वाला स्टेटमेंट दिया था और अब आप अपने ही स्टेटमेंट को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हो। सो मैंने उस बच्चे को ये रिप्लाई दिया, बेटा तुमने जो क्वेश्चन मुझसे पूछा उसका आंसर भी तुमने ही दे दिया है, क्योंकि तुमने कहा एक सिचुएशन में मैंने एक स्टेटमेंट दिया था और अब मैंने उसी स्टेटमेंट को कॉन्ट्राडिक्ट किया है। तो my dear student, मैं अपने स्टेटमेंट को कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रहा हूं, यह अलग सिचुएशन है। कोई जरूरी नहीं है कि एक स्टेटमेंट या एक फिजिकल एक्सपेरिमेंट जहां पे किया जाए और उसके पॉजिटिव आउटकम आए तो हर सिचुएशन में उस एक्सपेरिमेंट के पॉजिटिव आउटकम आए, ऐसा नहीं होगा। आपने भी ये चीज फील करी होगी कि हर जगह एक ही स्ट्रेटजी काम करे, it is not necessary. मैं क्लियर कट पॉइंट बता देता हूं। थोड़े टाइम पहले मैंने एक वीडियो रिलीज किया था जिन स्टूडेंट को लॉन्ग कंसंट्रेशन की प्रॉब्लम है, ऑल्दो मैं बहुत जल्दी एक और वीडियो रिलीज करूंगा कि सिटिंग आवर्स को कैसे इंक्रीज किया जा सकता है। There are some new specific method we found by experiment on our students only, but मैं बता रहा हूं जो वीडियो मैंने रिलीज किया था आपको ये वीडियोस पिन कमेंट में भी मिल जाएंगे कि अगर आपकी कॉन्सेंट्रेशन कहीं पे वीक है तो उस कॉन्सेंट्रेशन को बढ़ाने के लिए आपको अपनी एक जगह पे अगर सेटिंग करके स्टडी करते हैं तो स्टडी की 2 या 3 लोकेशन बना लीजिए और हर आधे या 1 घंटे बाद लोकेशन बदल दीजिए, सब्जेक्ट बदल दीजिए और स्लॉट में स्टडी कीजिए। तो इससे कंसंट्रेशन को एक एक घंटे के स्लॉट में लोकेशन बदलने से बिल्ड करने में हेल्प मिलेगी। और रिसेंटली मैंने एक वीडियो और रिलीज किया था जिसमें यह बताया था कि अगर आपको स्टडी टेबल पे नींद आती है तो उस नींद को भगाने के 4 या 5 फैक्टर थे, वो वीडियो भी पिन कमेंट में मिलेगा। तो कैसे आप स्टडी टेबल से अपनी नींद को दूर कर सकते हैं, उनमें एक फैक्टर ये भी था कि अपनी स्टडी लोकेशन को चेंज ना करें। सो एक स्टूडेंट ने पूछा, सर आपने कहा था कभी स्टडी लोकेशन बदल के पढ़ो और अब आप कह रहे हो स्टडी लोकेशन मत बदलो, तो करें तो क्या करें? सो my dear students, ऐसे जो स्टूडेंट है ना जिनको ये नहीं समझना है कि ये वीडियो उनकी प्रॉब्लम पे फिट हो रहा है या नहीं हो रहा है, बस सर ये कह रहे हैं तो सर को फॉलो करना है। अच्छी बात है आप मुझे फॉलो कर रहे हैं, मुझे भी अच्छा लग रहा है, बट बेटा ब्लाइंड फॉलो करने के साथ में ये भी ज़रूरी है कि उस सिचुएशन को समझो। अगर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन एक पर्टिकुलर मेथड से अटैक करके निकाला जाता है तो ज़रूरी नहीं है एक दूसरा क्वेश्चन जो इससे मिलता जुलता हो वो मेथड वहां पे अटैक करके फिट हो ही जाए। या बेस्ट एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई डिजीज है या किसी तरह की अनकम्फर्ट फीलिंग है, सिकनेस है, आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर आपको एक मेडिसिन देता है, एक सिचुएशन देता है। अब आप कैसी भी दूसरी प्रॉब्लम हो और आप कहो कि मैं तो यही दवाई खा लूंगा ठीक हो जाऊंगा क्योंकि ये तो डॉक्टर ने दिया, this is not going to work in different disease, same strategy same eating habits will not work. एक सिचुएशन में अगर डॉक्टर ने आपको कुछ चीजें खाने को मना किया है तो हो सकता है किसी दूसरी डिजीज या किसी दूसरी प्रॉब्लम में वही चीजें खाने से फायदा हो। So my dear student, strategies are to be specific.
If you are facing some specific problem then the strategy can be applied, but there are many universal strategies जो मैं बताता रहता हूँ, it is applicable for all. तो मेरे इस वीडियो का पर्पस इतना है कि आप कहीं से भी कोई चीज़ सीखते हैं तो बिना सोचे समझे अपने ऊपर अप्लाई ना करें, पहले ये समझें कि वो चीज़ आपको किस पर्पस से बताई जा रही है, उस बेसिस पे उस पॉइंट पे अप्लाई करें। Certainly you are going to get extreme benefit if the strategy is already experimented and based on scientific facts. Wish you all the best.